कि नमस्कार विध्यारतियों कि आज हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे जो अभिज्ञान साकुंतलम का चतुर तंक पीजीटी के सिलेवस में रखा गया है तो उसके विशे में हमने इस इसलोग को पढ़ लिया था कि विचिंते अंति यम अन्यमानसा तपोधनम वेच्षीन माम अपस्तम इस मारिश्यती तौामनस अबोधितो पिशन कथाम प्रमत्था प्रतमम कृताम एव यह जो इसलोग है इस इसलोग के विशे में जब आप देखेंगे जो ब्याकन टिपनिया है तो देखें विध्यारत क्या है विचिंते अंति तो वि उपसरग है चिति ग्याने धातु है सत्री प्रत्य और गिंप प्रत्य है फिर है बोधिता बोधिता बोध धातु है ता प्रत्य है और इसमें क्या इडिच प्रत्य और है अनन्यमानसा ना अन्यस्मिन मानसम यस्याह सा तो ये बहुविरी सम यह दुन समास हो जाएक विद्धार यह नय तवानम यसयतत्त अनन्य मानस यसया सा और यम यम जो आया वो दस्ञ उन्त के लिए और सहा भी दस्ञ द मुझान्य आया तप्पो धनमें तपाह एव धनम यह इस्य ट्यदं समास है तो आपको ध्यान रखना है जो समास हैं बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं परिच्छाओं में पर देखे तपो धनम यानि तपह एव धनम पस्य इत्य तपो धना बहुविरी समास है और प्रमत्त प्रधात उपसर्ग है मद्ध धातु है उकत प्रत्य है और उपस्तेतम है उपसर्ग इस्ता धातु तप्रत्य है बिद ज्याने लट लकार मद्यम पूर्ष एक वचन है इस मारिश्यती इस मेरी धातु है लिरिट लकार लेरेट लकार है और प्रतम पुर सेखवचन है इसी प्रकार सन है तो सन में क्या है अस धातू सत्त्री प्रत्य और कृत है तो क्री धातू और पुत्ता प्रत्य है इस प्रकार से क्या है ये जो है इसकी ब्याकन टिपनी हो जाती है विध्यारतियो अब ध्यान रखेंगे अब उसके बाद देखिए यह जो हमारी पुस्तक है जब आप पढ़ेंगे आगे तो देखिए यह जो है हमारा जब आप देखते हैं प्रियम बदा जब यह जो साब है इससे पहला जो आपने इस लोग पढ़ा तो यह जो साब है वो किसके द्वारा दिया गया था यह साब दिया गया था दुरवासा की द्वारा अब होता क्या है कि इस साब को जब प्रियम बदा सुन लेती है और प्रियम बदा जब इस साब को सुन लेती है विद्यारतियो तो वह प्रियम बदा क्या कहती है कि हा धिक हा धिक आपसे कई वार जो TGT PGT की परिच्चाएं होगी है उसमें कई वार ये परिशन पूछा गया है कि जो दुरवासा रिसी हैं उनके साप को सबसे पहले किस ने सुना था तो आप ये ध्यान रखेंगे सबसे पहले किस ने सु आप प्रियम बदाने प्रियम बदा क्या कहती है हा धिक हा धिक अरे धिककार है धिककार है अप produce दुर्वासा रिशी का दुरवासा रिशी ने सकूंतला के लिए जो साप दिया था तो वह सब से पहले किसे ने सुना था तो आप ध्यान रखेंगे किसे ने सुना है प्रियम्बदा ने तो क्या कहती है हा देख हा देख अरे हड़े दिखका रहे अप्रियम्बदा के जो अप्रिय है वह हो गया कस्मिन अपी पूजा हा रहे अपराध्धा सुन्ने हिर्दया सकुंतला कि जो सुन्ने हिर्दय वाली सकुंतला है उसने किसी पुझ्य व्यक्ति के साथ क्या किया है अपराध किया है फिर क्या कहने है प्रोव लोग क्या आगे देख करके अरे न खलू यसमिन कसमे न पी कि जिस किसी के प्रति नहीं एस दुरुवासा सुलव कोपो महरसिह कि एस मानि यह है दुरुवासा दुरुवासा नाम है रिसी का सुलव कोपो महरसिह कि यह तो क्या है जिनको सिग्र ही कोप सुलव हो जाता है अर्थाद जनको क्रूद सिगरा जाता है ऐसे मेरसी दुरवासा है तो आप ध्यान रखेंगे किसे ने साप दिया था सकुंतला को दुरवासा रिशी ने साप दिया है और तथा सप्त्वा बेग बल उतफलया दुरवारया गत्या प्रतिनी नी विर्टह क्या कहती है प्रियम्बदा कि तथा सप्त्वा यानि उस प्रकार से उसको साप दे करके वेग बल उतफलया दुरवारया गत्या प्रतिनी विर्टह कि वेग और बल से युक्त दुरवार अर्था जिसको रोका नहीं जा सकता है ऐसी गति से बापस जा रहे हैं इस प्रकार से क्या है जो प्रियम्बदा है कई बार परिच्छा में पूछा जाता है प्रसन कि जो सकुंतला है उसको साप किसी ने दिया था तो आप ये ध्यान रखेंगे किसी ने दिया है दुरुवासा रिसी ने और सबसे पहले किसे ने सुना साफ को प्रियम बदाने अब कहती है अनुसुया कहती है कुण अन्यू हुत वहाद दगधुम प्रभवती के कौन दूसरा ऐसा होता है अगनी के लावा जो जला सकता है ज्यां रखेंगे ये कतन कई भार परिच्छा हम पूछा गया कौन यो पुत वहाद दगधुम प्रभवती अर्थात कौन दूसरा है जो जलाने में समर्थ है अनसुया का कतन है ये गच्छ पादयो प्रणम्य निवर्ते नम यावत अहम अरगोद कम उपकल्प्यामी क्या कहते है अनसुया के गच्छ प्रणम्य निवर्ते नम इनको लोटा के लाना और यावत हम अरगोद कम उपकल्प्यामी जब तक मैं अरख और उदख ले करके आती हूँ यानि जो अनसुया है अनसुया प्रियंबदा से कहती है कि तुम जाओ और उनके पैरों में नमस्कार करना और उनको लोटा के लाना और तब तक मैं क्या करती हूँ उन महर्सी के लिए अरग और उदख ले करके आती हूँ जहां रखेंगे अरग और उदख क्योंकि अरग होता था और उसको ले करके आती हूँ प्रियम्बदा तथा प्रियम्बदा बैसा ही करती है क्योंकि प्रियम्बदा को उस अनसुया ने भीजा है तो प्रियम्बदा क्या है उन रिसी के पास चली जाती है और इतिन स्क्रांता ऐसा करके चली जाती है अनसुया पदांतरे इसकलेतम निरूप्या अनसुया थोड़े कदम चलती है और वह क्या इसकलित हो जाते हैं उसकी कदम अर्थाद उसकी जो कदम है वो लड़कडाने लगते हैं और जब उसकी कदम लड़कडाने लगते हैं तो देखी क्या कहती है अहू अरे आबिग इसकलित गत्या प्रवरस्टम मम अगरहस्तात पुस भाजनम यानि उसके पेर लड़ खड़ा जाते हैं और कहते हैं अहू अरे आवेग इस्खलित गतया यानि आवेग से लड़ खड़ाई हुई गतीव की द्वारा प्रभरष्टम माने गिर गया है मम अगरहस्तात पुस भाजनम यानि मेरे हाथों से फूलों का जो पात्र है वहे गिर गया है इते पुस पुस चैम रूप एती इसमें क्या बताया कि अनसुया जब जाती है तीब्रगती से जाती है तो उसके पैर लड़ खड़ा जाते हैं और उसके हाथों में जो पुस प का पात्र था पुस भाजन था वहे गिर जाता है और इते हुस्पुच्चेम रूपयती और ऐसा कहे करके क्या है वह जो फूल थे उनको वह एकत्रित करने का अभिने करती है रूपयती अर्थात उसको एकत्रित करने का क्या करती है वह अभिने करती है प्रियम बदा कहती है प्रतिवक्रह सह कस्यानुनयम प्रतिग्रहनाती क्या होता है प्रत्प्रकृतिवक्रह के सुवाब से जो टेड़े हैं सकस्यानुनयम प्रतिग्रहनाती के ऐसा व्यक्ति किसी के अनुनय को ग्रहन नहीं करता है सुईकार नहीं करता है किमपी पुनह सानुक्रोष करता है कि मैंने कुछ अनुक्रोष कर लिया था क्या कहा उसने कि अनुक्रोष का मतलब हुता है विद्यार्तियों दयालू बनाना यानि प्रकृति से क्या कहा उसने प्रकृति वक्रह सकस्य अनुनेयम प्रतिग्रहना थी कि सुभाव से जो टेड़ा व्यक्ति होता है वो किसकी अनुनेय को किसकी निवेदन को स्विकार करता है और किमा पी पुनासान क्रोसा किरता है कि फिर भी मैंने कुछ उनको अब दयालू कर लिया था अनसुया सहिस में तम मुस्करा करके पूछती है तस्मिन बहवेतद कते है कि फिर तो ये ठीक है बताओ क्या हुआ था तो प्रियम्मदा कहती है कि यदा माने जव निवर्ते तुम नेच्छती लोटने के लिए तयार नहीं हुए तदा विग्या पे तुमया तो मैंने उनसे निवेदन किया क्या का तदा विग्या पे तुमया तो मैंने उनसे निवेदन किया क्या निवेदन किया भगवन के ही भगवन प्रथम एते के प्रथम एते प्रेच्य अविग्यात तपह प्रभावस्य के प्रथम बार प्रेच्य देख करके और अविग्यात तपह प्रभावस्य और जो आपके तब के प्रवाब को नहीं जानती है दो हित्री जनस्य कि जो आपकी पुत्री है भगवतई को अपरादो कि भगवान की यानि आपकी प्रति जो अपराद हुआ है मरसाई तब्याइते वहे छमा करने योग है क्या कहा प्रियम्मदाने की यदा निवरते तुम ना इच्चती कि जब दुरुवासाने लोटने की इच्चा नहीं की तदा विग्जापितो मया तो मैंने उनसे निवेदन किया कि भगवन हे भगवन प्रत्वम इती प्रिच्छ अबिग्जात तपह प्रभावस्य से दुहि एक अपराद को मापखनना चाहिए अर्थात पहला अपराद है उसका और यह क्या है छमा करने योग है तो इसलिए हे भगवन आप क्या करेंगे उसको छमा कर दीजिए देखिए अनसुया कहती है उसकी बाद क्या हुआ तो प्रियम्बदा कहती है ततु नमी बचनम अन्यथा ववितुम रहती कि मेरा जो बचन है वह अन्यथा नहीं हो सकता है क्या कहती है प्रियम्बदा कि ततु नमी बचनम अन्यथा ववितुम रहती तो वो जो रिशी दुरुआसा हैं वो क्या बोले कि मेरा बचन अन्यथा नहीं हो सकता है किन्तु अभिज्यान आवरण दर्शनेन कि अगर उसने कोई भी आउशन दिया हो तो उसको दिखाने से सापो निवर्तिस श्यत एती तो इससे क्या साप समाप्त हो जाएगा और मंत्रे मानहा अर्थात ऐसा कहते कहते ही एव अंतर ही था अंतर ध्यान हो गए अर्थात वह जो रिशी दुरुआसा थे वह ऐसा कह करके क्या है वह गाइव हो गए अंतर ध्यान हो गए अनसुया वोली सक्यमिदानिम आस्वसितों फिर तो हम आस्वस्त हो सकते हैं यानि धैर हम धारण कर सकते हैं वो वोली सक्यमिदानिम आस्वसितों के फिर तो हम आस्वस्त हो सकते हैं धैर धारण कर सकते हैं अस्ति तेन, राजरिश्णा प्रसंप्रस्ति तेन, स्वनाम धेय अंकितम अंगुलीयकं इसमरनियं इती स्वयं पिन्नध्धं के अस्तिमाने है तेन राजरिशना सम उस राजरिशी दुस्यंत की द्वारा सम प्रस्तितेन जाते समें स्वनाम धेय अंकितम अंगुलियकम अपने नाम लिखी हुई एक अंगुठी अंगुलियक कहते हैं अंगुठी इस्मरणियम इति स्वयम पिन्नद्धम के उसने इस्मरणियम अर्थात इस्मरण चिन्नकी रूप में स्वयम पिन्नद्धम स्वयम पहनाई थी तो देखे इस पर भी क्या है अनेक बार ये प्रिसन आया है विध्यारतियों कि वह राजहा उस सकुंतला के लिए क्या दे करके गया था तो आप ध्यान रखेंगे अंगुलियक यानि अंगुठी और उसने उसको पहनाई थी और तसमिन स्वाधीन उपाया सकुंतला भविस्यती और उससे क्या होगा कि जो सकुंतला है वह स्वाधीन उपाया है अर्थात उस सकुंतला के उस साब की उससे निवरत्ती हो जाएगी उस साब की उससे समाप्ती हो जाएगी प्रियम्बदा कहती है सकी एही देवकार्य उतावत नवर्तयाव कि आउ सकी जब तक देवताव का जो कार्य है उसको समाप्त करते हैं देव पूजा करते हैं तो इती परिक्रामत है ऐसा कहे करके दोनों घूमती हैं प्रियम्बदा कहती है बिलोग के देख करके अनुसुये अरे अनुसुया पस्चतावत के देखो बाम हस्तो पहित बादना लिखितीव प्रिय सकी के बाम हस्त पर बैसे पूछा नहीं है अब तक लेकिन पूछ लेता आप देखना ध्यान रखना बाएं हात पर मुखरक के बै हाथ पर रखे हुए मुखवाली अलिखितेव प्रियसकी के प्रियसकी जो सकुन्तला है वो ऐसी लग रही है जैसे उसका चित्र बना दिया है और भरत्री गत्या चिंत्या आत्मानम अपी नईसा विभावयती कि भरत्री गत्या चिंत्या यानि पती से सम्मंद्य चिंता की द्वारा आत्माना मपी नई सा विवावयती यह तो अपने आपको भी नहीं पेंचान पा रही है क्या कहा कि पती की जाने की चिंता की कारण वह तो अपने आपको यह नहीं समझ पा रही है तो किम पुनरागंतुकम तो फिर अगर कोई अथिती आ जाता है तो उसको यह कैसे पहंचानेगी अनसुया केती है प्रियम्बदे द्वयूरेव नव मुख एस ब्रतान्त तिश्टतू कि देखे यह जो बात है यह कईवार यह पंग्ती पूछी गई है परिच्छाओं में कि जो साप का ब्रतान्त था कौन सा ब्रतान्त जो दुरुवासार इसी ने साप दिया उस सकुनतला के लिए तो वह उन दोनों सक्षियों ने किसको बताया यह कई बार पर सनाया है तो आपको इध्यान रखना है कि उन्होंने किसी को नहीं बताया अनसुया ने यह कहा कि प्रियम्बदा द्वयूरेव नव मुख एव ब्रतान्त थिश्टतू कि यह जो ब्रतान कुन सा ब्रतान तो ये जो साप वाला ब्रतान थे ये हम दोनों के मुख में ही रहेगा और रचित तब्या खलू प्रकरती पेलवा सकी और निश्यत रूप से सुभाव से जो सुन्दर सकी है उसकी हमें रच्छा करनी चाहिए प्रियंबदा कहते है कुनामू सुनो दकिन नव मालकाम सिंचती ये पंक्ती भी अनेक बार पूछी गए परिच्छा में कि ये किसने कही है तो इसमें देखिए प्रियंबदा कहते है कुनामू सुनो दकिन नव मालकाम सिंचती कि कौन ऐसा ब्यक्ति होगा जो नई नई मालका को गरम पानी से सेच्चन करेगा और इत्य होगी इनिसक्रांते ऐसा कहे करके विए दोनों चली जाती हैं इत्य बिसकंबक है तो है तो आप ध्यान रखेंगे यह सुद्ध बिसकंबक है विद्धYARतियों क्योंकि संस्का दुभासाम में कहा गया सुद्ध बिसकंबक है और य पूछा जाता है तो इस प्रकार से विद्ध्यारतियों विसकंबक तक आज हमने पढ़ा और आगे आने वाले वीडियो में इससे संबंद अन्य विसे को पढ़ेंगे क्योंकि पाठ करना जरूरी है आपको पुस्तक पढ़ना जरूरी है अगर आप पुस्तक नहीं पढ़ोग झाल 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 झाल